नमस्कार, मैं राकेश मोहन सिंह और आप देख रहे हैं next9 news political byte. दोस्तों, लग रहा है कि aam aadmi party इस देश की राजनीति में इतिहास बनकर रह जाएगी। लग रहा है कि आने वाले समय में उसका वजूद ही खत्म हो जाएगा। साथियों, अरविंद केजरीवाल ने 2012 में राजनीति को बदलने के नाम पर एक दल का गठन किया और नाम रखा aam aadmi party. सभी जगह जोर शोर से प्रचार हुआ कि एक और राजनीतिक दल का साहब जन्म हुआ है जिसका दावा है कि वह सत्ता में आते ही राजनीतिक भ्रष्टाचार को खत्म कर देगी और विकास की गंगोत्री बहा देगी। पूरे जोर शोर से गली चौराहे, मोहल्ले, शहर, जिले में हर जगह प्रचार हुआ। दिल्ली की जनता को भरोसा हुआ। दिल्ली की जनता ने सत्ता अरविंद केजरीवाल के aam aadmi party को सौंप दी। लेकिन दिल्ली की जनता को जल्द ही इस बात का अनुभव होने लगा कि अरविंद केजरीवाल और aam aadmi party की तरफ से जो प्रचार प्रसार किया गया था वह ठीक वैसा ही है जो किसी एक बात को सच मनवाने के लिए 100 बार बोला जाता है, उस झूठ की तरह। अरविंद केजरीवाल सत्ता में आए और सत्ता में आते ही उन्होंने भ्रष्टाचार की ऐसी पटकथा लिख दी कि जिसने देखा वो शौक हो गया। वन, जमीन, दारू, दवा, जहां मौका मिला aam aadmi party सरकार और अरविंद केजरीवाल सरकार ने कथित तौर पर भ्रष्टाचार किया। जांच की आज पूरे aam aadmi party, arvind kejriwal, संजय सिंह, मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन, हर नेता पर है। संजय सिंह आज हल्के समय के लिए बाहर निकले बस राज्यसभा का नामांकन भरने के लिए। अब दोस्तों, ऐसा लग रहा है कि aam aadmi party जल्द ही इस देश की राजनीति का इतिहास बनकर रह जाएगी। aam aadmi party जल्द ही इस देश के राजनीतिक इतिहास के तहखाने में चली जाएगी। क्यों कह रहा हूं मैं ऐसा, बता रहा हूं आपको। कथित शराब घोटाले में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही है। परिवर्तन निदेशालय के 3 समन को नजरअंदाज कर चुके अरविंद केजरीवाल की aam aadmi party को अब आरोपी बनाने की तैयारी चल रही है। इस मामले की जानकारी रखने वाले लोगों ने बताया है कि ED prevention of money laundering act के तहत धारा 370 का प्रयोग, माफ कीजिएगा, धारा 70 का प्रयोग करते हुए aam aadmi party को आरोपी बना सकती है।
इकोनॉमिक टाइम्स की एक रिपोर्ट में ऐसा कहा गया है। हालांकि इस सेक्शन का इस्तेमाल अभी तक कंपनियों के अपराध से निपटने के लिए होता था। सूत्रों के मुताबिक केंद्रीय एजेंसियों का मानना है कि इस धारा का इस्तेमाल करते हुए किसी राजनीतिक दल के खिलाफ भी केस दर्ज किया जा सकता है। इस सेक्शन के मुताबिक कंपनी से अर्थ किसी कारपोरेट फॉर्म या अन्य व्यक्तियों के संगठन से है। एजेंसी का मानना है कि ट्रस्ट और कंपनीज पहले ही पीएमएलए के दायरे में है और अन्य संगठनों की तरह राजनीतिक दलों के खिलाफ भी पीएमएलए के तहत केस दर्ज किया जा सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा कि अरविंद केजरीवाल की जो पूरी aam aadmi party है, अगर इसको आरोपी बनाया जाता है तो यह अब तक का अपने आप में पहला ऐसा मामला होगा जब किसी राजनीतिक दल को पीएमएलए एक्ट में आरोपी बनाया गया है। अब सबसे बड़ा यक्ष प्रश्न यह है दर्शकों कि किसे बनाया जाएगा। तो कंपनी के लिए है निदेशक, मैनेजर, सेक्रेटरी या अन्य प्रतिनिधि के जरिए केस दर्ज किया जाता है। राजनीतिक दल के खिलाफ उसके संयोजक, कोषाध्यक्ष और अन्य प्रतिनिधि के जरिए केस दर्ज किया जा सकता है। उन्होंने कहा कि सभी कानूनी विकल्पों पर विचार किया जा रहा है। हालांकि एजेंसी ने aam aadmi party को आरोपी बनाने पर अंतिम फैसला अभी नहीं लिया है, जिसके खिलाफ यदि aam aadmi party के खिलाफ केस दर्ज किया जाता है तो यह पहला मामला होगा, जैसा मैं पहले बता चुका हूं। पीएमएलए के तहत मुकदमा होगा। दोस्तों, जिस तरह से आपने बदलाव की राजनीति को कलंकित किया है, ऐसा लग रहा है कि अब जनता आसानी से बदलाव की राजनीति पर भरोसा नहीं कर पाएगी। आप नेता का बयान सुनिए, इतने आरोपों के बाद भी वह किस तरह लीपापोती कर रहे हैं।
और एग्जाम्पल लेते हैं, छगन भुजबल एनसीपी के बड़े नेता थे, शरद पवार के खास आदमी माने जाते थे। कहा गया छगन भुजबल ने महाराष्ट्र सदन घोटाला किया है, करोड़ों रुपए की हेराफेरी करी है, ED CBI ने मुकदमे दर्ज किए। 2016 में भारतीय जनता पार्टी की सरकार आ चुकी थी केंद्र में, इनको अरेस्ट किया गया, ये जेल में बंद किए गए, इनको नीचे से बेल मिल गई तो ईडी हाईकोर्ट में चली गई कि इनको बेल कैसे दे दी। उसके बाद छगन भुजबल भारतीय जनता पार्टी के सपोर्ट में आ गए। और पिछले दिसंबर में, दिसंबर 2023, 11 दिसंबर 2023, एक महीना हुआ अभी, ईडी हाईकोर्ट में जाके बोल रही है कि जी हमने जो इनके खिलाफ पिटीशन किया था वो फाइल नहीं मिल रही, लिहाजा केस वापस लिया जाए। अब छगन भुजबल के ऊपर कोई मुकदमा नहीं है, क्योंकि अब वो भारतीय जनता पार्टी के साथ आ गए, वरना जेल में रह के आए। भारतीय जनता पार्टी ने सबसे ज्यादा उनके खिलाफ कैंपेन चलाया। फिर अजीत पवार, शरद पवार के भतीजे हैं, सगे, अजीत पवार के खिलाफ हजारों करोड़ के कोऑपरेटिव बैंक के घोटाले की बात भारतीय जनता पार्टी ने कही, प्रधानमंत्री ने खुद कही अपने मुंह से। देवेंद्र फडणवीस ने क्या कहा, अब ये जेल में जाएंगे, जेल में चक्की पीसिंग पीसिंग पीसिंग। अजीत पवार के लिए कहा कि ये सबसे बड़ा भ्रष्टाचारी है, अब जेल जाएगा, जेल में चक्की पीसेगा। और उसके कुछ दिनों बाद अजीत पवार ने अपने चाचा की पार्टी तोड़ के, उसके आधे से ज्यादा एमएलए तोड़ के भारतीय जनता पार्टी की सरकार को महाराष्ट्र में समर्थन दे दिया। अजीत पवार अब भारतीय जनता पार्टी की सरकार के अंदर उप मुख्यमंत्री है, कोई मुकदमा नहीं चल रहा, सारे मुकदमे खत्म हो गए, कोई बात नहीं सुनी जाती। और तीन नाम तो मैंने आपको बताए, मुकुल रॉय तृणमूल कांग्रेस के, ममता बनर्जी के खास आदमी माने जाते थे, उनके खिलाफ कहा गया कि ये शारदा चिट स्कैम के अंदर आरोपी हैं, सबसे बड़े भ्रष्टाचारी हैं, ED CBI के मुकदमे खोले गए, वो भारतीय जनता पार्टी में आ गए, बंगाल के भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष बन गए, अब कोई मामला नहीं चल रहा। शुभेंदु अधिकारी तृणमूल कांग्रेस के हैं, ममता बनर्जी के आदमी थे, भारतीय जनता पार्टी ने मुकदमे डाले, भ्रष्टाचारी बताया, डराया धमकाया, भारतीय जनता पार्टी में आ गए, अब सब कुछ ठीक चल रहा है। नारायण राणे शिवसेना में थे, डराया धमकाया, कहा गया कि बहुत बड़ा भ्रष्टाचार हुआ है, अब भारतीय जनता पार्टी के अंदर मंत्री हैं। पेमा खांडू अरुणाचल प्रदेश से, इनको बताया गया कि ये बहुत बड़े भ्रष्टाचारी हैं, मुकदमे चलाए गए, अब ये भारतीय जनता पार्टी में कोई मुकदमा नहीं चल रहा। आज अगर arvind kejriwal को गिरफ्तार किया जा रहा है, वो इसलिए किया जा रहा है क्योंकि arvind kejriwal कह रहे हैं गिरफ्तार कर लो, घुटने नहीं टेकूंगा तुम्हारे आगे, इसलिए आज arvind kejriwal के पीछे पड़े हुए। मनीष सिसोदिया जी को तो कहा गया, सीबीआई के अफसरों ने कहा बुला के कि आप बीजेपी में चले जाओ, आपकी सरकार बनवा देंगे। मनीष सिसोदिया जी ने मना कर दिया, आज 11 महीने से तिहाड़ के अंदर। संजय सिंह इनके काबू नहीं आए, वो आज तिहाड़ के अंदर है। तो आज इस देश में जो राजनीति चल रही है वो बड़ी खतरनाक राजनीति चल रही है।
तो सुना दर्शकों आप लोगों ने, आप लोगों का क्या मानना है कि आप पर जो भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं वो उसमें सही में कुछ सच्चाई है कि सिर्फ राजनीतिक प्रतिशोध के कारण ये आरोप लगाए गए हैं? आप हमें जरूर लिख भेजें। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए next9 news political byte. धन्यवाद।